सबको नमस्ते, कबीर जी का दोहा ले रहे हैं यहतन विश्की बे लड़ी, गुरु अमरित की खान, शीश दिये, जो गुरु मिले, तो भी सस्ता जान तो कबीर जी गुरु की महिमा का बखान कर रहे हैं कि मनुष्य जनम में एक गुरु का मिल पाना, जहां हमारा मन टिक सके ऐसे गुरु का मिल पाना, बहुत ही शुब संकेत है और इतना सरल नहीं है एक ऐसे गुरु का मिल जाना, जहांपे हम टिक चाएं तो कबीर कह रहे हैं यह तन विश की बेलडी यह जो तन है यह जो शरीर है इसे विश की बेल कह रहे हैं क्यों कह रहे हैं कभीर जी से पोईजन इसलिए कह रहे हैं क्योंकि जो एक हमारी spirit है जो एक मनुष्य जीवन जी रही है बॉडी को occupy करके एक जो मनुष्य जीवन जी रही है वो spirit जो है वो limitless है वो जो spirit है जो if I can say जो soul है वो limitless है वो timeless है वो free है और वो फसी कहा हुई है वो फसी हुई है एक limit में वो फसी हुई है ताइम में no wonder that we feel so suffocated and we want to fly and you know spread our wings we want to do those things that we just thought about our dreams काफी बार हम चाहते हैं उड़ना बट परिस्थितियां हमें उड़ने नहीं देती हम अपने एक role में बंद जाते हैं एक मा के role में एक पती के role में पत्नी के role में जो भी हो सकते हैं उनमें हम फस जाते हैं और फसा हुआ क्यों feel करते हैं क्योंकि जो हम originally हैं वो limitless है वो कोई role में बंद नहीं सकता तो इसलिए कभी कह रहे हैं ये तन विश्की बेलडी और तन विश्की बेलडी इसलिए कह रहे हैं क्योंकि तन के थ्रू ही हमारी जो senses हैं हमारा जो दिमाग है हमारा जो mind है ये सारे तन का ही खेल है तन के साथ ही जुड़े हैं और वही हैं जो हमें सबसे जादा परिशान करते हैं कुछ देख लिया परिशान हो गए, कुछ सुन लिया परिशान हो गए, कुछ भी कहा सुना वो मन का बोज बन गया, तो ये जो इंद्रियां हैं, इंद्रियों के थू जो एंट्री होती है हमारे दिमाग में, चीजों की जो बर्डन बन जाता है, बोज बन जाता है, कबीर कह यहतन विश्की बे लड़ी गुरू अमरित की खान क्यों कहा गया गुरू को अमरित की खान क्योंकि गुरू हमें उससे मिलाते हैं जो लिमिटलेस है गुरू हमें उससे टच मिलाते हैं जो हमारा ही पूल सरूप है जिसको हम इस शरीर में रहते हुए भी मैनिफेस्ट कर सकते हैं उस लिमिटलेसनेस को उस टाइमलेसनेस को जिससे हम उस सफोकेशन से राहत पा सकते हैं जिस सफोकेशन में हम अपने आपको डाल के रखते हैं कभी किसी रोल में बंद के कभी किसी रोल में बंद के गुरु हमें हमारे परम तत्व से जो हम हमारा पून स्वरूप है उससे टच मिलाते हैं हमारे हमारा उससे मिलाप करवाते हैं जो हमारा इनर गॉड है इनर गॉड है इनर गाइडिंग लाइट which has the all powerful wisdom, the force, the courage, strength to live life, clarity एक नई जिंदिगी हमारे लिए वो शुरू करवाते हैं अगर हमें एक सचे गुरु मिल गए है यहतन विश्की बेलडी, गुरु अमृत की खान, अमृत की खान अमृत, mortality से दूर ले जा रहे हैं, immortality की तरफ हमें ही वो जो है, जो कभी मर नहीं सकता उसकी तरफ गुरु हमें ले जाते हैं और नहीं तरफ ले जाते हैं, उससे identity करवाते हैं उससे unification करवाते हैं यह हमारे के अंदर गुसाते हैं कि जो तुम हो, तुमें पता भी नहीं है कि तुम कितने powerful हो और जो हमारे दिमाग में हमने कचड़ा गोबर भर रखा है उससे हमें छुट्टी दिलवाते हैं, उससे राहत दिलवाते हैं तो हमारा जो गुरु का काम है, वो एक acid की तरह हैं एक detoxifier की तरह हैं दो कि दो चुट्री सोधे, तो हमारा को उसमी हैं चुट चुट्स उस वर बूर्डंक्त थीडर भर दिल्वाद विका खून भर विट्स अनुट्स तो नहीं हैं शीष दिये जो गुरू मिले तो भी सस्ता जान तो कबीर कह रहे हैं कि अगर तुम्हें अपना सर कटाके भी गुरू मिल जाते हैं तो भी सोचो सस्ते में मिल गए उसको सस्ता कह रहे हैं कबीर और ये एक और लेयर पर भी टच करना चाहूंगी शीष और अगर मिले हैं तो एगो गुरू के सामने रह नहीं सकती गुरू के वचनों को अगर हम अपने में उतरने दे तो एगो का कोई अस्तित्व नहीं बचेगा it will all be cleansed और इगो ही है जो हमारा burden है इगो is the weight that we carry that separates us from our true divine essence clarity लाते हैं गुरू के शब्द, संतों के शब्द तो कबीर कह रहे हैं कि ऐसे शब्द, ऐसे गुरू अगर आपको मिल जाएं जो अम्रितत्व की तरफ आपको ले जाएं अगर आपको शीश भी उसको कटा के उनको देना पड़े गुरू दक्षना में तो भी सस्ता जानिये तो भी ये जानिये being grateful that you have got it at least in this life because we come for so many lifetimes and we still remain trapped in our body, in the mind, in the feelings, in the emotions तो क्या हम ये कर सकते हैं, क्या हम अपने आपको एक मौका दे सकते हैं इसी जनम में अम्रितत्व के साथ यूनिफिकेशन का जो हम हैं उसी के साथ यूनिफिकेशन और वो तब हुपाएगा जब हम खुद तयार हों इस पत पे चलने के लिए क्योंकि अपने ही patterns, अपनी ही tendencies जिनको अभी तक अपना माना है, जिनको माना है कि ये मैं हूँ उनको हमने त्यागना है, बहुत बड़ा काम है इतनी attachment होती है अपने tendencies से, अपने patterns से कि इतना असानी से छूटते नहीं है, दर्द होता है दर्द के थूँ जाने के लिए अगर हम तयार है बट उसके साथ पूर्णता का भी एसास मिलेगा freedom भी मिलेगी, एक नई तरीके की जिन्दगी जिसमें हर दिन नया हो पाता है हर एक दिन अपने में complete है क्या हम ये कर सकते हैं नमस्ते